और बात करते हैं Colorado की, जहां Colorado police ने रिलीज़ की है बॉडी कैमरा वीडियो, जिसमें देखा जा सकता है कि train ने टक्कर मारी है पुलिस की गाड़ी को, जिसमें एक औरत हैंडकफ के साथ मौजूद थी। 20 ईयर ओल्ड यूरेनी रियस गोंजालेस हैंडकफ्ड है in the back of the vehicle और उसने सफ़र की हैं मल्टीपल इंजरीज, जिसको रिपोर्ट किया है द डेनवर पोस्ट न्यूज़पेपर ने। मोमेंट्स बिफोर जब ये train कोलाइड करती है गाड़ी से, देखा जा सकता है कि पुलिस ऑफिसर पीछे हट रहा है गाड़ी से, जो कि पार्कड है train ट्रैक्स पर। ये वीडियो रिलीज़ की गई है अब, जबकि ये इंसिडेंट हुआ है सितंबर द सिक्सटीन को।